धनबाद मंडल संसदीय समिति बड़ी है अथवा पूर्व मध्य रेलवे के महाप्रबंधक बड़े हैं, ये प्रश्न धनबाद मंडल संसदीय समिति के औचित्य पर भी सवाल है। ये सवाल इसलिए उठ रहा है कि मंडल संसदीय समिति भी जब भी बैठक होती है पहली डिमांड यही होती है कि धनबाद से दिल्ली के लिए सीधी ट्रेन चलाई जाए। लेकिन गुरुवार को पूर्व मध्य रेलवे के महाप्रबंधक अनिल कुमार खंडेलवाल ने धनबाद में कहा कि फिलहाल धनबाद से दिल्ली के लिए सीधी ट्रेन की जरूरत नहीं है। धनबाद लोडिंग डिवीजन है, इसीलिए यहां से ट्रेन शुरू नहीं की जा रही है। आगे पीछे के स्टेशनों से ट्रेन चलाकर यहां की जरूरत को पूरी की जा रही है। धनबाद होकर दिल्ली के लिए कई ट्रेनें चल रही हैं। ये जरूरी नहीं है कि हर स्टेशन से किसी विशेष स्टेशन के लिए ट्रेन चले। मतलब साफ है कि धनबाद से सीधी ट्रेन की कोई योजना ही नहीं है। तो क्या धनबाद लोडिंग डिवीजन है, इसीलिए इसे सीधी ट्रेन की सुविधा नहीं मिल रही है? सवाल ये भी उठ रहा है कि अगर जोनल अधिकारी ही नहीं चाह रहे तो फिर ट्रेन कैसे चल सकती है? अधिकारियों का जो बयान आता है कि प्रस्ताव रेलवे बोर्ड को भेज दिया गया है, मतलब झूठा है। जोन में तो महाप्रबंधक से बड़ा कोई अधिकारी होता नहीं है। महाप्रबंधक तो साफ कह रहे हैं कि धनबाद से सीधी ट्रेन की जरूरत ही नहीं है। हाँ, ये जरूर कहा कि धनबाद से गुजरने वाली दिल्ली की ट्रेनों में यहां से चढ़ने वाले यात्रियों और वेटिंग लिस्ट के अवलोकन के लिए रेलवे बोर्ड में विशेष सेल है, वहां सब कुछ अंकित होता है। उन्होंने धनबाद रेल मंडल की उपलब्धियों की तो मुक्त कंठ से प्रशंसा की और कहा कि जो छोटी मोटी दिक्कतें हैं उन्हें भी जल्द पूरा किया जा रहा है। उन्होंने स्टेशन सुरक्षा पर भी कहा कि इस पर विशेष ध्यान दिया जा रहा है और इसे ठोस बनाया जाएगा। धनबाद देश का नंबर वन रेलवे डिवीजन है। राजस्व देने में देश भर में इसका डंका बजता है, लेकिन ट्रेन सुविधाओं की बात आती है तो कहा जाता है कि यह लोडिंग डिवीजन है, इसीलिए आगे पीछे के स्टेशनों से ट्रेन चलाई जा रही है। गुरुवार को महाप्रबंधक ने जो बातें कही वो यहाँ के जनप्रतिनिधियों के लिए भी चुनौती है।
धनबाद रेल मंडल ऑलरेडी बहुत अच्छा काम कर रहा है। आपको पता है कि धनबाद रेल मंडल इंडियन रेलवे के का नंबर एक डिवीज़न है। यहाँ से मैक्सिमम लोडिंग होती है, जिससे पावर हाउस चलते हैं, हम सब के घरों में बिजलियाँ आती हैं, सारी पब्लिक को और इंडस्ट्रीज़ को पावर मिलती है, उससे इंडस्ट्रियल ग्रोथ होता है और देश की इकोनॉमी को बूस्ट मिलता है। पैसेंजर ट्रेन सर्विस भी यहाँ बहुत अच्छी चल रही है। पंचुअलिटी इस डिवीज़न की कंपेरेटिवली सबसे अच्छी है, तो they are doing good job. लेकिन they are कुछ कुछ छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो मैंने सबको बता दिया है, उस पर भी हम लोग मिलके काम करेंगे। जैसे थोड़ा बहुत साफ़ सफाई और इम्प्रूव हो, अभी यहाँ पर जितने लोग हैं उनकी सहायता कैसे कर सकते हैं हम, जो भी पैसेंजर, क्योंकि यहाँ अपने सब हर तरह के लोग आते हैं, उनको यही पता नहीं होता कहाँ जाना है, क्या करना है, तो उनकी सहायता कैसे और अच्छे से करें, उनको यात्री सुविधाएं और अच्छी कैसे प्रदान करें, उस पर डी आर एम साहब और अधिक तेज़ी से काम कर रहे हैं। ऑलरेडी अच्छा काम कर रहे हैं और इम्प्रूव करेंगे, क्योंकि अभी क्राउड शुरू होने वाला है त्यौहार का। आपके छठ पूजा एक महत्वपूर्ण उत्सव है या त्यौहार है और उसके अवसर पर थोड़ी भीड़ बढ़ेगी, उसके लिए भी रेलवे ने व्यापक प्रबंध किए हैं एंड धनबाद डिवीज़न ने भी काफ़ी अरेंजमेंट किए हैं। यहाँ से लगभग इक्कीस ट्रेन यहाँ से एक्स्ट्रा चलेंगी इस बीच छठ सर्विस के लिए, उससे जिससे कि क्राउड ना हो, जो लोग आए उनको ट्रेन मिले। इक्कीस तो ट्रेन चलेंगी, उसके अलावा वो services more than fifty fifty five services हो जाएंगी, जो ट्रेन अतिरिक्त ट्रेनें आएंगी यहाँ पर, जिससे कि कोई क्राउड ना हो, सभी को जो अब छठ मनाने आए हैं वापस अपनी जगह जा पाए। देश के हर कोने के लिए यहाँ से ट्रेन जाएगी, स्पेशल ट्रेन भी जाएंगी साधारण ट्रेन के अलावा। मैंने सुबह भी जाके देखा, साफ सफाई कंपेरेटिवली यहाँ पे काफ़ी अच्छी है रिटायरिंग रूम्स वगैरह में, लेकिन स्कोप हमेशा है क्योंकि पब्लिक प्लेस होता है, एक आदमी आया कुछ डाल के चला गया, गंदा कर गया, तो कंटिन्यूस एफर्ट चाहिए। उसमें आप सबका और पब्लिक का, पैसेंजर का सहयोग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
सर, कल जिस तरह से दरभंगा क्लोन एक्सप्रेस में इटावा में आग लगी है सर, उस वो घटना धनबाद रेल मंडल में ना घटित हो, इसको लेकर रेलवे क्या कुछ प्रयास कर रही है?
उसके लिए हमने बहुत आ, हम लोग काफ़ी प्रयास करते रहते हैं। आप लोगों से भी अपील है कि आप सभी यात्रियों को बोलें कि वो इनफ्लेमेबल लेके ना चलें। उसमें आपने देखा एक दो केस और हुए कल। एक में एक आदमी बहुत सारी बारूद, दो, एक बाप और बेटा, एक बारूद लेके एक बैग में लेके चल रहे थे और थोड़ी देर बाद उस बैग में आग लग गई। पैसेंजर आपके जैसे अच्छे कुछ पैसेंजर हैं, उन्होंने उसे उठा के तुरंत ट्रेन के बाहर फेंका, तो एक बड़ी दुर्घटना टल गई। अब इसमें रेलवे का प्रयास ये रहता है कि हम डॉग स्क्वाड चलाते हैं, आर पी एफ चलाते हैं, वो स्टेशन पे चेक करते हैं, ट्रेन में भी चेकिंग बढ़ा दी गई है। तो उस सबको का प्रयास तो जारी है, लेकिन बगैर पैसेंजर के सहयोग के और आप लोगों के सहयोग के उसको फुल प्रूफ करना तभी संभव है जब आप हम सभी लोग मिलकर उस पर काम करें। तो इस तरह की घटना ना हो उसके लिए सब चेकिंग बढ़ा दी गई है।
मंडल संसदीय समिति की बैठकों की मांग को क्या कभी जोनल ऑफिस से रेलवे बोर्ड भेजा जाएगा अथवा नहीं, इसकी पड़ताल कौन करेगा? अगर भेजा गया तो महाप्रबंधक ये क्यों कहते हैं कि धनबाद को दिल्ली के लिए सीधी ट्रेन की जरूरत नहीं है? अभी हाल ही में मंडल संसदीय समिति की बैठक हुई थी जिसमें सांसदों ने सीधी ट्रेन की मांग उठाई थी, लेकिन अब महाप्रबंधक के कथन के बाद उनकी मांगों का क्या होगा ये तो उन्हें खुद जानना समझना होगा। लगभग पचहत्तर सालों के धनबाद रेल मंडल के साथ, यहाँ के यात्रियों के साथ, चाहे ट्रेन की बात हो या प्लेन की, क्या सरकार न्याय कर रही है? इसका जवाब तो लोग जनप्रतिनिधियों से ही पूछेंगे। धनबाद से ब्यूरो रिपोर्ट।